बहुत काम आने वाले कमाल के सीक्रेट कुकिंग किचन टिप्स। आइए देखते हैं नंबर वन, हर चीज़ में चाट मसाला न डालें। चाट मसाला कोई जादू की छड़ी नहीं है। नंबर टू, घी, तेल व शक्कर का उपयोग सीमा से अधिक न करें। ध्यान रखें, इससे भोजन स्वादिष्ट नहीं होगा। नंबर थ्री, खीर स्वादिष्ट होनी चाहिए, केवल मीठी नहीं। आप बहुत अधिक चीनी डालेंगे तो केवल मीठा स्वाद आएगा, शेष अब फ्लेवर्स दब जाएंगे। नंबर फोर, सब्जी में ढेर सारी मिर्च होंगी तो खाने वाले को केवल तीखा स्वाद पता चलेगा, अन्य फ्लेवर नहीं। नंबर फाइव, आजकल कोई भी ज़्यादा तेल मसाले वाली सब्जी नहीं पसंद करता है, तो हमें तेल की मात्रा बहुत कम करनी पड़ती है, परंतु कम तेल में प्याज टमाटर भूनने में बहुत दिक्कत आती है। तो प्याज भूनते समय यदि हम थोड़ा सा नमक डाल दें तो प्याज जल्दी गल जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। नेक्स्ट देख लेते हैं टिप्स नंबर सिक्स, प्याज भूनने के बाद ही टमाटर डालें, साथ ही सब मसाले। टमाटर के रस में मसाले जलेंगे नहीं। यदि फिर भी सूखापन लगे तो थोड़ा पानी भी डाल दें, इससे मसाले रंग बहुत अच्छा आता है। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर सेवन, यदि बिना प्याज टमाटर की सब्जी बनानी है तो सब मसाले जैसे हल्दी, धनिया, लाल मिर्च को पानी में घोलकर तब तेल में डालें, इससे मसाले जलेंगे नहीं। नेक्स्ट देख लेते हैं, हरी सब्जी जैसे भिंडी, पालक, मेथी, बीन्स आदि छौंकते समय उसमें थोड़ी चीनी छिड़क देने से उसका रंग खराब नहीं होता है। नेक्स्ट देख लें फ्रेंड्स, बहुत ही यूजफुल काम आने वाली किचन कुकिंग टिप्स हैं। ध्यान से वीडियो देखें, स्किप कर देंगे तो एक भी टिप्स आपके समझ में नहीं आती है। कलरफुल सब्जी देखने में और खाने में बहुत अच्छी लगती है। गाजर, बीन्स, फूलगोभी, मटर, आलू मिलाकर बनाई हुई सब्जी सुंदर भी होती है और पौष्टिक भी, क्योंकि अगर आपके घर कोई गेस्ट वगैरह आ रहा है उसके लिए बना रहे हैं तो आप इस तरीके से सब्जी बनाएं, देख, देखने में भी अच्छी लगती हैं और खाने में भी पौष्टिक होती है। टिप्स नंबर टेन, आटे में बेसन या नमक, अजवाइन या कभी धनिया पत्ती, मेथी, पालक, मूली मिलाकर पराठे या रोटी बना देने से खाने में वैरायटी हो जाती है। कुछ नहीं तो नमक अजवाइन के साथ मलाई मिलाकर आटा लगाने से बढ़िया खस्ता कुकी पराठा बनाया जा सकता है, क्योंकि एक जैसा खाना खा खा के सब बोर हो जाते हैं, थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे तो खाने का टेस्ट भी अच्छा होता है। नंबर इलेवन, अगर आपको अपनी आँखों की रोशनी बढ़ानी है तो भीगे हुए काजू खाना शुरू कर दें। रोज़ाना पाँच से आठ भीगे हुए काजू अगर आप खाते हैं तो आँखों की रोशनी तेज़ी से बढ़ेगी, क्योंकि काजू में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो रेटिना को सुरक्षित रखने में मदद करता है। नंबर ट्वेल्व, दही और फल दोनों एक साथ नहीं खाना चाहिए। जहां दही भारी और खट्टा होता है, जबकि फल आमतौर पर हल्के मीठे होते हैं और दोनों के गुण विपरीत हैं, इसलिए अगर आप दोनों एक साथ खाते हैं तो डाइजेस्टिव सिस्टम पर इसका बुरा असर पड़ सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स, चैनल को एक सब्सक्राइब ज़रूर से करें अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो।
नंबर थर्टीन, हल्दी का पानी स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगर आप रोज़ाना हल्दी का पानी पीते हैं तो आपकी स्किन में ग्लो बना रहेगा। इसके साथ ही झुर्रियाँ आदि में भी से भी निजात मिलेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर फोर्टीन, गर्मी के मौसम में मुल्तानी मिट्टी चेहरे के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। ऐसे में सबसे पहले इसका पेस्ट तैयार कर लें। अब पुदीने के पत्तियों को पेस्ट को मुल्तानी मिट्टी के साथ मिला लें। अंत में इसमें दही डालकर मिलाएँ और अपने चेहरे पर लगाएँ। जब यह सूख जाए तो मसाज करते हुए चेहरे को साफ कर लें। तो आप पुदीने के पत्तों का जो हमने आपको बताया है, आप इसका अच्छे से पेस्ट बनाएं, चेहरे पर लगाएं, आपके चेहरे में अलग ही निखार देखने को मिलेगा। फिफ्टीन, अगर आप पैसों के लेन देन शाम के समय करते हैं तो आपके लिए सावधान हो जाने की ज़रूरत है। शाम के समय पैसों का लेन देन भूल कर भी नहीं करना चाहिए, इसे लक्ष्मी का वास कम होता है। आपको शाम के समय किसी को भी पैसों देने या लेने नहीं चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं टिप्स नंबर सिक्सटीन, शास्त्रों के शाम के समय को ब्रह्म मुहूर्त माना गया है और यही कारण है कि इस समय पैसों का लेन देन करने से बचना चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर सेवनटीन, खाली डिब्बे या खाली बोतलें नकारात्मक ऊर्जा लेकर आती हैं, इसलिए ऐसी चीज़ों को रसोई में नहीं रखना चाहिए। आप थोड़ा ही सही लेकिन कुछ भी सामान डब्बों में भरकर रखें और पानी को, बोतलों को विशेष तौर पर कभी खाली न छोड़ें। तो ये सारी चीज़ें हमें ज़रूर फॉलो करनी चाहिए, इनका कोई न कोई मतलब ज़रूर से होता है। नंबर एटीन, उन लोगों को दही खाने से परहेज करना चाहिए जिन्हें हर समय कफ इन्फेक्शन की परेशानी रहती है, क्योंकि गर्मी के मौसम में भी दही कफ की समस्या को बढ़ा सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स, वीडियो को फुल देखें तभी समझ में आती हैं, बहुत ही काम आती हैं आपके टिप्स। नंबर नाइनटीन, अगर आप वेट लॉस जर्नी में हैं तो बहुत ज़्यादा दही खाने से बचना चाहिए। दरअसल दही फुल फैट मिल्क से बना होता है जिसमें अच्छा खासा फैट भी मौजूद रहता है, इसलिए अगर ज़रूरत से ज़्यादा दही खाया जाए तो ये वज़न बढ़ा सकता है। तो अगर आप अपना मोटापा कम कर रहे हैं और आपको दही मतलब नहीं खानी चाहिए, अगर खा भी रहे हैं तो दही जमाते समय उसमें मलाई वगैरह बिल्कुल भी नहीं होनी हो चाहिए। नंबर ट्वेंटी, बेतहाशा गर्मी पड़ रही है, ऐसी कूलर के सामने से हटने का किसी का मन नहीं करता, लेकिन हर गृहिणी को तो किचन का रुख करना ही पड़ता है। और गर्मी का आलम यह है कि महज चाय बनाने में भी पसीने छूट रहे हैं, फिर एक बच्चे में हो तो फरमाइशें भी होंगी, तो ऐसे में गृहिणी को भी थोड़ी स्मार्टनेस दिखानी होगी और कुछ उपाय अपनाने होंगे जिससे किचन से जल्दी छुट्टी मिल जाए। तो क्या करें, टिप्स चलिए जानते हैं। ट्वेंटी वन, अभी भले ही बच्चों की छुट्टियां चल रही हैं, लेकिन अगर आप आलस को थोड़ा त्याग देंगे और एक घंटा पहले उठ जाएंगी और फुर्ती से काम निपटाएंगे तो देखेंगे कि एक घंटा बहुत होता है। सब सुबह इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं होती है कि गैस चूल्हे के सामने खड़े होना असंभव हो जाए। कुकिंग का अधिकतर मेन काम सुबह आठ साढ़े आठ बजे तक निपटाने की कोशिश करें। लंच टाइम में खाना गर्म कर लें। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम पहले से तैयारी करके रखें और ज़्यादातर किचन में मतलब किचन से हम गर्मी के टाइम में समय बच जाए तो ज़्यादा सही रहता है। नंबर ट्वेंटी टू, मुख्य रसोई निपट जाए तो चाय कॉफ़ी बनाने में जैसे काम किचन के बाहर पंखे के नीचे इंडक्शन पर कर सकती हैं। इंडक्शन यदि ना हो तो ख़रीद लें क्योंकि ये बहुत महँगा भी नहीं आता है और हर गर्मी में खासकर आपके बहुत काम आएगा। तो इंडक्शन भी बहुत अच्छा रहता है, बहुत सारी चीज़ें आप इस पर कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। नंबर ट्वेंटी थ्री, गर्मी के लिए अपने परिवार की रुचि के अनुसार ऐसे इनेक्स स्नैक्स रेसिपी सर्च करें जो फटाफट बन जाए और घंटों किचन में रहने की नौबत ना आए। ट्वेंटी फोर, कढ़ाई में बनने वाली सब्जियों पर बराबर नज़र रखनी होती है और ये ज़्यादा समय भी लेती हैं, इसलिए भीषण गर्मी के इन दिनों में ऐसी सब्जियाँ चुनें जो प्रेशर कुकर में बन जाएं। कुकर की लीड लगाने के बाद आप किचन आराम से छोड़ सकती हैं। ट्वेंटी फाइव, परिवार में सभी को बीच बीच में अच्छी सब्जियों की इच्छा होती है, इसलिए मसालेदार सब्जी के लिए बनने वाली खास ग्रेवी एक बार में थोड़ी ज़्यादा मात्रा में बनाएं और फ्रीज़र में स्टोर कर लें। फ्रेश हो जाएगी जो हफ्ते भर आराम से चलेगी। हफ्ते में तीन बार आप इससे अलग अलग सब्जियां बना सकती हैं। तो बहुत सारी सब्जियां ऐसी होती हैं कि एक ही ग्रेवी, कोई भी सब्जी में मसाले हों, ग्रेवी हो, हमें यूज करते हैं। तो आप इस तरीके से इस टिप्स को फॉलो करके गर्मी के टाइम में कम काम कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं टिप्स नंबर ट्वेंटी सिक्स, आजकल microwave, air fryer, sandwich maker जैसे होम एप्लायंस अधिकतर घरों में होते हैं। आप अपना काम चुटकियों में निपटाने के लिए इनका स्मार्ट उपयोग करें। इनका इस्तेमाल फैन के नीचे भी आराम से किया जा सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर ट्वेंटी सेवन, केले की डंडी को यानी तने को प्लास्टिक से कवर करके केले को लंबे समय तक ताज़ा रखा जा सकता है। इससे केला जल्दी नहीं पकता और उसकी ताजगी बनी रहती है, क्योंकि गर्मियों में खासकर केला लाते ही एक दो दिन तो मुश्किल ही चलते हैं। आप अच्छे से उनको स्टोर करें, रखें तो अच्छे से मतलब आप उन्हें खा सकते हैं। ट्वेंटी एट, घी स्किन के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ये स्किन को पोषण देता है और हाइड्रेट रखता है। घी में पाए जाने वाले पोषक तत्व स्किन को टाइट रखते हैं और उम्र के निशान कम करते हैं। तो घी हमारे चेहरे के लिए, बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप घी को रोज़ अपने चेहरे पर भी अप्लाई कर सकते हैं। सोने से पहले हल्के हाथ से घी को मसाज करें चेहरे पर, इससे आपको बहुत सारे फ़ायदे होंगे। वीडियो में बताई गई 28 किचन कुकिंग टिप्स अगर आपको अच्छी लगी हैं, काम आने वाली लगी हैं, चैनल को लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। आगे की आने वाली वीडियो।